सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल और प्रेस था नोटिफिकेशन पटन ब्रेन बस के साथ मैं और डॉक्टर अन्वीर शार्दा आपकी खिद्मत में हाजर हैं व्यूर्स आज हम फिर चाइना के ही उस जो एक्सपेंशनिजम का उसका एक अंबीशन है उस पे बात करेंगे और ये देखेंगे कि क्या इतने गट्स वेस्टन वर्ल्ड में हैं जो वो इस वक्त कोविड नाइनटीन की सूर्टे है आल के बाद चाइना पर किटिसाइज कर रहे हैं किटिकल हैं चाइना के केमनिस पार्टी का जो एक्सपेंशनिजम का एक अमबीशन है और उसके साथ साथ जो हुमन राइट्स की एक ग्रॉस वाइलेशन हैं उसको क्या रोक सकेंगे या फिर अपने बिजनस के पैटी इंटरस्ट में वेस्टन वर्ल उसी तरह रहीगी जिस तरह कोविड नाइनटीन से पहले चली आ रही थी डॉक्ट शार्दा साब नमशकार आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं टेलिफून लाइन पर डॉक्ट साब क्या आप देखते हैं मेरे इस इंट्रोड़क्शन के कांटेक्स में बहुत बहुत धन्यवाद आपका पहले सबसे पहले तो मैं अपने जितने भी हमारे मुस्लिम भाई बैन हैं सारे संसार में उन सब को बहुत बहुत ईद की मुबारक देना चाता हूं और उमीद करता हूं कि यह जो इद है यह आने वाले टाइम के उपर वर्ल्ड में पीस और कहीं न कहीं अंडर्स्टेंडिंग जो है वो ज्यादा क्रियेट करें अब आते हैं जी सबसे पहले कि चाइनीज एक्सपेंशनिजम और वेस्टन वर्ल्ड के गट्स के उपर यह थोड़ा सा यहां पर हिस्ट्री देना दुरूरी है कि यह काम शुरू हुआ है जब से आपने कहा कि कॉम्मिनिस पार्टी ऑफ चाइना मेरा ये कहना है कि Communist Party of China से भी ज्यादा जो इस वकत प्रेजडेंट हैं जी उनकी जो अमबिशन है कि मैंने चाइना का जो जंडा है वो जगा जगा के उपर फहराना है मैं समयता हूँ कि वो ज्यादा इंपॉर्टन्ट है और ये अपकाम कैसे शुरू हुआ है हम बात करते हैं हौंग कॉंग से हौंग कॉंग जो है वो एक दुनिया की सबसे बेस्ट वर्ल्ड में और वो पहले कॉलनी थी ब्रिटिश की जी इंग्लेंड और चाइना के बीच में एक समझाता हुआ हुआ है और मानते हैं कि होंकाम जो है वो चाइना की टेरेटरी है पहले तो सबसे बड़ी जो मिस्टेक की वो इंग्लेंड ने वहां पर की और उसके बाद उन्होंने एक उनके साथ एग्रिमेंट किया उस कांट्री के साथ जो जो कभी भी किसी अग्रिमेंट के ओपर नहीं टिकता और उन्होंने एक्रीमेंट किया कि पचास साल तक हौंक कांग की जो इस वकत की सिविलाइडेशन है जिस में फ्रीडिम प्सपीच है जिस में एक democratic process शुरू हुआ और उन्होंने अपना चीफ चुना उसी वकर चाइना ने उसको हटा कर अपना जो है आदमी या लेडी को वहाँ पर लगा दिया जो कि प्रो पेकिंग प्रो बेजिंग और प्रो चाइना अब उसके बाद क्या हुआ उसके बाद यह हुआ कि बहुत ज्या वो लोग हैं जो के democratic setup को continue रखना चाहते हैं उसके बावजूद भी जो वहाँ की governors हम कहा देते हैं उसको जो appointee of the Beijing government उसने एक नए कनून बनाने की कोशिच की ताहर साथ वो कनून ये थे कि हम जो यहां के बंदी हों हैं उनको मेलनेट चाइना की प्रिजन्स में भीज सकते हैं ये था इशू जहां से बहुत बड़ा इशू बना लेकिन बाद में सब कुछ फिट रहा कर लिया गया अब जो चाहिना ने चार दिन पहले ये कहा है कि हम पूरी की नकेल डालने जा रहे हैं हंग कॉं के ऊपर उन्होंने कहा कि हमारा प्रस्पेक्टिव यह है कि हम किसी नसान को किसी भी संस्ता को अलाव नहीं कर सकते कि चाइना के मसले में और चाइना की डिसिंटेगरेशन में वो उसका हिसा बने और इसलिए उसमें होंग कॉंग भी जो है वो भी इंक्लूटेड है और हम अब चाहेंगे कि होंग कॉंग जो है उसके ऊपर हमारा राज जो है वो पूरे तरीके से शिरू हो अब इसको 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 इस क्या चाइना युनाइटिन नेशन्स में भी अगर आप रेजलूशन पास कर लो क्या वो केर करेगा क्या वो परवा करेगा ये स्वाल आपको है जी आप मुझे बताइए कि मतल़ जो वेस्टन वर्ल्ड है उसमें क्या इतना दम नहीं है कि वो चाइना के सामने खड़े हो के ये कह सकें कि हम आपको ये अलाओ नहीं करने देगे इंगलेंड की वो टरिटरी थी अब इंगलेंड में तो इतनी बड़ी आप कपैस्टी भी नहीं है हमत भी नहीं है वैसे भी वेस्टन वर्ल्ड को बहुत इस वकत धका लगाया हुआ है तो इस इन हालातों में या तो इसका फैदा उठाया प्रेजिट जी ने या उन्होंने सोचा कि इस वकत हमारा कोई कुछ नहीं कर सकता लेटस टेक एचांस डक्सर देखिए इस पर बहुत सरी बाते हैं पहले मैं बात वहां से शुरू करूँगा जो आपने कहा कि ये प्रेजिट जी का परसनल एजंडा है मैं समयता हूं कि प्रेजिट जी और कैमिनिस पार्टी अफ चाइना में कोई फर्क नहीं है प्रेजिट जी अपने तोर पर कुछ भी इतने बड़े अकनामात नहीं कर सकते जब तक कैमिनिस पार्टी ऑफ चाइना उनके साथ ना कड़ी हो और इस वक्त इस पावर गेम में जो कैमिनिस पार्टी ऑफ चाइना के जो पॉलिट बियरो के रुकन है वो मैक्सिमम नंबर आफ देम आर विफ प्रेजिट जी प्रेजिट जी इस विफ देम वो उनका चाइना ड्रीम का एक जो परजेक्ट है वो वो आगे चल रहा है अब हम आते हैं वेस्टन वर्ल्ड की तरह देखिए जो हॉंग कॉंग के पर्टेस हैं वो कोई तकरीबन दो साल से हो रहे हैं और ऐसी बात नहीं के वेस्टन वर्ल्ड उसका साथ नहीं दे रही थी वेस्टन वर्ल्ड पूरी मदद दे रही थी हॉंग कॉंग के पर्टेस्ट को आगे लेकर जाने में चुक्छे वो डिमॉक्रेसी का एक सिलतला है और वेस्टन वर्ल्ड को सूट भी करता है वो सारा चल रहा था अब बीच में ये कोविड आ गया कोविड आ गया तो हर चीज जामद होगी मगर हॉंग कॉंग ने और जो आसपास के कंटीज ने काफी कंट्रोल रखा अब जो हम ये सोचें कि क्या कोविड नाइन्टीन से फाइदा उठाते हुए परेज़न जी ने ये स्टैप लिया है मेरे पास एक डिफरेंट सिनेरियो है असर में कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन से फाइदा उठाते हुए हांग कांग के जो लोग हैं वो एक अजादी की मुहिम को काफी आगे लेकर जा चुके थे आपने जिकर किया कि वो इंगलेंड का हिसा होता था वो तो कब की बात खतम हुई जब 99 येर्स का लीज का मामला खतम हुआ तो उस वक्त वो चाइना की एक तरह से आटॉनमी में आ गया और तब से वो एक अटॉनमस प्लेज के तोर पर भी चलता रहा मगर अंडर अंबरेला अफ चाइना देखिए अगर हॉंग कांग की हमिस्टरी देखें हॉंग कांग हो ताइवान हो वियतनाम हो इवन साउथ कोरिया यह सारे वही सीनो नेशन के लोग हैं वही चाइनी चाइनीज लोग हैं मगर यह बहुत डेमोकराटिक नेशन हैं और इवन चाइना में भी अगर यह कैमिनस पार्टी का स्ट्रॉंग होल्ड खता हो तो चाइना में बिलकुल वेस्टर साइल के डिमोकराटिक आ जाएगी चाइना में उसकी पूरी के पूरी इन्वार्मेंट मजूद है मगर कैमिनस पार्टी अफ चाइना ने अपने कंजे में सब को रखा हुआ है अब इस सारी सूरते हाल में अगर हम यह कहें कि यह वेस्टरिनर जो कंट्रीज हैं उनकी मतब कंडेमनेशन काफी नहीं उनका साथ होना चाहिए कि मैं पहले तो सिलाम करता हूँ खुद उन चाइनीज को जो होंग कांग में सिंगापूर में वेतनाम आपके ताईवान वो सब चाइनीज हैं वो जो उट खड़े हैं इवन मलाइशया इंडोनेशया के चाइनीज भी कैमिनस पार्टी के हामी नहीं है हाँ वो चाइनीज जरूर हामी होगे इन मलकों में जिनके इंटरस्ट जुड़े होगे हैं बगर जिनके इंटरस्ट नहीं जुड़े होगे जो डेमोक्रेटिक माइंड्स के हैं वो असल में वो हैं के वो चाइना के आगे खड़े हो सकें जो हमारा में टॉपिक है वेस्टन कंट्रीज ने अपनी हमाक्तों की वज़ा से चाइना को वर्ल्ट ट्रेट और्गनिजेशन में लाए खास पर अमरीका का इसमें बहुत बुरा रोल है स्टार्टिंग फ्रॉम प्रेजिटन बुश सेकंड बुश जूनियर से लेके कलिंटन ने तो हद कर दी और अबामा ने तो उससे भी ज्यादा हद कर दी सदर्ट ट्रंप ने जैसे पंजाबी में कहते हैं न कुछ ड़का लगाने की कोशिश की टारिफ पे बात हुई सारा कुछ हुई सदर्ट ट्रंप का ये स्टाइल है बीच में फ्रेंट भी कह देते हैं मगर उनके इस तरह की लेंगविज पर आप न जाएं सदर्ट ट्रंप के जमाने में सदर्ट ट्रंप की वज़ा से नहीं सिर्फ बलके उन्हों ने भी महसूस किया पेंटागॉन ने भी के नफ इस इनफ तो वो चाइना को टाफ टाइम देना शुरू हुए और ये जो कोव ये देख रही है कि चाइना पर जो लो कास्ट लेबर की वज़ा से इतना दारो मदार किया जा रहा था एट लीस फूर दा पास्ट ट्वेंटी येर्स उसको कैसे खतम किया जाए और अपनी प्रोटेक्शनिसम की तरफ कैसे आजा ये एक तो ये वेस्टन वर्ल्ड का ये है ये डॉक्स आपर ओवर दा नाइट नहीं होगा दूसरा मिलिटरिली अगर कुछ वेस्टन वर्ल्ड कुछ करेगी वो आज की दुनिया में मिल्टरी एक्शन बड़ा नमुंके नहीं चुक्के किसी तरफ से भी को मिल्टरी एक्शन हो तो पकी बात है थर्ड वर्ल वर्ल व ये सबसे बड़ी वज़ा यही है चैना को ये कंफर्म था कि ये जो लोग हैं ये ये अटिंग है फॉप दा बेस्ट वर्ल सपेशली फ्रॉम अमेरिका राइट इंगलेंड में तो इतनी हीमत नहीं थी अमेरिका जो था वो उनको हेल्प कर रहा था अब अब इसलिए उन्ह सिखाया जा सकता है राइट हमारे सामने है एराण की एकजेम्बल हैं जी हमारे सामने है वेंज़एला की एकजेम्बल हमारे सामने हैं जी क्यूबा की एकजेम्बल there is no way वो जो farming products हैं वो अगर चाइना उन से ना करीते तो वो कहीं और ज्यादा पैसकते हैं क्योंकि परले की चाहिना में उतनी शयर दिमाड कहीं और नहीं जितनी मेज की डिमाड है उतनी कहीं और नहीं एंसे भीट जो वहाँ पर इस वकत मतलब समान प्रड्यूस किया जा रहा है अगरी कल्चर वो कहीं न कहीं जो प्रेजिडंट हैं उनके हाथ में प्रेशर डालती है कि पार जो के चाइना से आते हैं अब आपने कहा कि ये अपने आप में प्रिटेक्शनिजम जो है उसको लगेंगे साल येस चार से पांच शे साल भी लग देते हैं मेरा स्वाल सीधा था ये है वेस्टर मुर्ड को कि क्या उनमें ये कट्स हैं कि वो एकनॉमिक सेंक्शन्स चाइना के उपर लगा सकें नमबर वन नमबर टू अगर वो लगा देते हैं कि चाइना इस नॉट राइक एरान कि जहां पर सुनी की मिजॉर्टी है मुसल्मानों की और वो भी अमेरिका के साथ चले जाएंगे बेचलो शीया के उपर लगा दो क्योंकि वहां पर सौदी अ चाइना के उपर लगाते हो एंजी इस किसम की एकनॉमिक प्रटेक्शन तो पहले तो आप यू समय लो कि 193 युनाइट नेशन के कंट्रीज हैं उनमें से सो कंट्री तो मानेंगा ही नहीं हैं अमेरिका की या वेस्टन वर्ड की इकनॉमिक संक्शन को 100 कंट्रीज मैं आपक संक्शन अगेस चाइना अब वो जो गर्स की बात करते हैं मुझे ये बताईए कि अगर कोई स्कीम आप लगू करते हो उसके आपके साथ जो है आपके अपने साथी नहीं चलने को त्यार या आपके वो कंट्री जिनको आप समय जोगे आपके साथ चलेंगे हो सकता है कि लगनी लड़ाई मेंस अब ताट मेंस एनी एलेशन अफ थी उमन बीइंक और अवर दे वर्लेड अब थे इन उन्मेटर अपर आप तोड़ा साथ ये बात करें किस तरीके से चाइना के उपर प्रेशर पाढ़ सकता है और जो चाइना ने थे उसमें कोई शक नहीं है कि ये तो भी चलो डिबेटे पर लाया कि क्या चाइना ने ये जबर इंटेंशनली ये जो है करोना वाइरस उसको पैदा किया या भीजा ये तो बात की बात है लेकिन इस वक्त तो हम करोना वाइरस को फेस करें और अगले चार पाइट साल के लिए वर्ल्ड की एकॉनमी का काफी बुरा हाल रहना है तो अब आप मुझे ये बताईए कि एकनामिक सेंक्शन कैसे लग सकी ये लेकिन अभी भी कई मुलक उनके साथ सोदा सलफ करते हैं काम चलाते हैं खुद चीन का उनके साथ चोरी चुपे काम चलता रहता है और भी कई मुलकों का काम चलता रहता है और कुछ बरहल वो काम कम हो गया है चुकिए अमेरिका ने दिन बर दिन वो सक्ती बढ़ा दिया है तो लेकिन ये भी देखिए मैं पहले एरान के मौडल को फिर चाइना के मौडल के साथ कंपेर करूँगा कि एरान की जो जो मिजोर्टी अफ दे पीपल जो मिजोर्टी अफ दे एरानियन है वो एरान की रजीम के साथ नहीं है कोई एरान खलाफ नहीं है चाहिना के एरानियन खलाफ नहीं ही तो अ अमेरिका कई सालों से खड़ा है, सेंक्शन लगा रहा है, और बहुत सरे वेस्टन कंट्री उसकी बात भी सुन रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद एर इरान चली जा रहा है, अपने लोगों को मारी जा रहा है, उसको कोई परवाद नहीं हुमन राइट्स की, तो चाइना अ आप देखें, अगर इसी मसाल को आप चाइना के लेवल पर देखें, तो वो इतना बड़ा मुल्क है, अब इतनी बड़ी वो एकनामिक पावर है, इतना बड़ा प्रड़क्शन हाउस है, कि अब वो उसके साथ आप गट्स अगर आपके पास हों भी तो आप डील नहीं कर स और बहुत सरे कंटी के साथ वो कारोबार करता रहेगा, कोई चाइना इस नोट लाइक है, इरान, इरान को आप कुछ नहीं कर सके, सारा कुछ मसल्स दिखाने के बावजूद, क्यूबा जो अमरीका की बगल में बैटा था, क्या बगार लिया, गुर्बत में मर रहा है इसी तरह से जमूरी ताक्तों को चाइना में मदद दी जाए, और यह जो केमिनस पार्टी ऑफ चाइना है, इसको ओवर्ट्रू किया जाए, यह है, सिर्फ डॉनली स्लूशन यह है, आप सैंक्शन लगा के भी सैंक्शन लगाने का डॉर्ट सब जो अमल है, वो आटोमेटि सिर्फ और सिर्फ यह है कि अमेरिका और वेस्टन वर्ल्ट जो हम मैं देख रहा हूँ बीस पचीस साल से, खास पर नाइन एलेवन के बाद, इनको समझ नहीं आ रही है, कि यह जो एक्स्ट्रीमिस इवल फोर्सेज हैं, इनको कैसे रहरास पहलाते हैं, मसार के दोर पर यह यह कैमिनस पार्टी ऑफ चाइना है, अब इस्लामिस्टों का पर जो है हावी आना, वो मुस्लमानों पर सेंक्शन लगाने से नहीं होगा, वो इस्लामिस्टों के जो पक्के बीस-तीस दुनिया के खौफनाग ग्रोह हैं, उन पर सही क्रैक डाउन किया जाएं, अब देखि तरफ से तालमान के साथ आजकल टेबल पर बैठ गए हैं, तो यही तो इनकी बेवकुफी है, अब इसमें ना तो अफगानियों का कसूर है, ना मुसलमानों का कसूर है, यह अमेरिका की अपनी स्टूपड पॉलिसीज है ना, कि इनको बात ही समय नहीं आती, यह बिक जाते आपने ही लोगों की बेवकुफी के हाथों? उतनी बुरी तो क्यूबा में भी नहीं है, उसको भी यह कुछ नहीं कर सके, मतलब वहां की यह लोगों को नहीं उठा सके, तो चाइना जिसका 1.4 बिलियन लोग हैं, और जिसमें लोग जो हैं, ऐस चाइनिस, फखर महसूस करते हैं कि वह यह चाइनिस, जी, वह एक अकेला नेशन है, मैं जो समझता हूँ, जिसमें बहुत बड़ा नेशनलिज्म का मता है, उस जाते कंट्री को, वहां की कमनिस पार्टी को खतम करना, तो मेरा खाला है, ताहिर साभ एक ट्रीम वाली बात है, अपने आप खतम हो जे हो जैसे कि रश्या में हुआ, अपने आप खतम ह हो जाए, आप ये समझो, कि ये पहार की फोर्से से खतम होगा, मुझे तो उसके कोई असार नजर ही नहीं आते है, स्वाल तो सिर्फ फिर यही पैदा होता है, कि इसका मतलिया है कि वेस्टन वर्ल्ड जो है, वो टोटल है प्लस है, इन्फरेंट आफ चाइना. जाट सा बा जाया करते थे, ये डटे, सोविर यूनिन के खलाब, सोविर यूनिन की जो एक्सपैंशनिस्म की जो थी पॉलिसी, वो चाइना की तो कुछ भी नहीं है, वो तो रखबे में भी दुनिया का सबसे बड़ा मुलक है, चीन, सौरी, अमरीका और कैनिड़ा इतने बड़े मुल अरब तक, सेंटल एशिया तक, और आगे अफ़ानिस्तान, पाकिस्तान, वो इतनी खौफनाक थी, कि वो अपने वजह से वो नहीं तूटे, वो इनकी वजह से तूटे नंबर एक, नंबर दो जो फैक्टर है, सोवियत लोगों में एक डेमोक्रेटिक एटिचूट था, वो एक वेस्टरनाइज नेशन थी, उस वजह से, वहां से वो आइडियालोजी खत्म होई, अभी तक क्यास चल रहा है, मैस चल रहा है, खर उसको चोड़िये, अब चाइना की बात आती है, आपने बात की कि चाइनीज बड़े नेशनलिस्त हैं, बिलकुल है, होने चाहिए, इ लेकिन चाइनीज जहां नेशनलिस्त हैं, मैं आम लोगों की बात कर रहा हूँ, वो डिमोक्रेसी चाहते हैं, वो अपनी कैमिनिस पार्टी अफ चाइना से जान चुड़ाना चाहते हैं, इसलिए कि उन्होंने दुनिया के बड़े बड़े जो इंसेंटिव है, जिन्दगी के इंसेंटिव, चाहिनीज ने समझ लिए हूँ हैं, वो टेकनालोजी में, बिजनस में बहुत आगे जा चुके हूए हैं, वो अब इस अपने ही अफरीज से जान चुड़ाना चाहते हैं, मैंने एरान की मसाल दी ती, दुबारा दोंगा, मैं आपको दावे से कहता हूँ, मैं कई बार एरान गया हूँ, एरान की 95% लोग उस रजीम से जान चुड़ाना चाहते हैं, लेकिन अमेरिका ने कोई आज तक खास मदद नहीं की, जो जो जमूरियत पसंद हकूमते हैं, ये कहते हम कर नहीं सकते हैं, लेकिन ये कर सकते थे, मगर इन में एहलियत ही नही रह हैं, अब चीन ने क्यों हांग कांग पर ये निया लेकर आए हैं दो दन पहले, चूंके उस से वेस्टनर और आस्टेलिया और ये सब ये तैय कर रहे थे, कि ये हांग कांग में अजादी की बात को बढ़ाते हैं, ये कोई ये नहीं था कि इन्फरमेशन नहीं थी चाइना क अगर मुझे और आप को आईडिया है तो चाइना को और हर स्टेट की इंटलिजनस को पूरे का पूरा पता हो था है, क्या हुरा है, वो इनको पूरा पता था, तो उनों ने कहा कि ठीक है, अब हम क्रैक डाउन करते हैं, और सखत करते हैं, तो अब अगर वो चाइना क्रैक में आप घुसकती है ये तो बात इतने बड़े लेवल इतने बड़े कंट्रीज में पॉसिबल नहीं रही वो तो खुद चीन में मैं आपको दावे से कहता हूँ आप कैमिनुस पार्टी अप चाइना पर किसी तरीके से कंट्रोल कर लें तो चाइनीज नाइन्टी परसंड ल तो चीन पर ये क्या कर सकेंगे इसलिए इनको ये फिर ये सोचते हैं ये खुद भी सोचते हैं कामिनी कंट्रोल कर सकेंगे तो फिर ये अपनी तरह से बीज का रस्ता निकालते हैं जब बीज का रस्ता निकालते हैं तो वो रस्ता अंधेर नगरी है कोई और है ही ही नहीं ह थोड़ा से इस पर टच करना चाहता हूँ, आपकी तरफ सवाल पहंकना चाहता हूँ, कि ये नेपाल की जो सूटेहाल है, और थोड़ा सा बुटान का भी मामला है, अब नेपाल, चाइना, और इवन बंगला देश भी उस आता है, लेकिन नेपाल पे हम खास फोकस करेंगे, आप मुझे और वियूर्स को ये बताईए, कि नेपाल का कल्चर, एकानुमी तो बहुत कुछ डिपेंडेंट है भारत पे, लेकिन नेपाल ऑन अन ओफ ना, जैसे चाइना के हाथों में खेलने लगता है, क्या ऐसा होता है, और हो रहा है, दिल्कुल हो रहा है, क्योंकि चा आप ये बताईए, क्योंकि चाहरे का साहरा इंडिया से जाता है, ये बाइट ट्रक्स जाता है, लेकिन अगर समुर्दियाद है, जो नेपाल इस वकत हिंदोस्तान के साथ पंगे ले रहा है, और एक निया नक्षा बना के ला रहा है, जिसमें हिंदोस्तान की टेरिटरी को अपनी टेरिटरी दिखा रहा है, तो उसके पीछे एक सो पचास परसंट हाज जो है, जैसे आप दावे से कहते हैं ना जी, इरान के 95 परसंट लोग जो है उसके इनजीम के गेस्ट है, मैं उस चीज़ को नहीं मानता, क्योंकि वहाँ पर भी 50 परसंट अभी फंडमेंटलिस हैं, और चाइना में आप कहते हैं, वो भी ऐसी बात नहीं है, चाइना में भी जो लोग हैं जिन्हों ने पहले बड़े दुख देखिया, अब सुख देखा है, एकॉनमी की तरफ से, वो कोई इतना नहीं चाहते हैं, जैसे हो जाएं, लेकिन फिर भी नेपाल की अगर बात हैं, जी, बेस्ट आपकी लाइफ कर देंगे, आपकी लाइफ में बड़िया मकान मिलेंगे, सटके मिलेंगे, उन्हें वहाँ पर सटके बनाई हैं, जितनी भी गवर्मेंट हैं, पहले कांगर्स की गवर्मेंट हैं, जी, अब बीजेपी की गवर्मेंट हैं, इन्हों ने अ आगे आप आपका बंगला देश, शिरी लंका, जो बंगला देश है, उसमें जब तक हसीना है, क्योंकि हसीना जो है, उसकी डिपेंडनेस ही बहुत ज्यादा है हिंदोस्तान के उपर, तब तक तो आप समझ लिजे कि बंगला देश पूरा चाहिना के साथ नहीं जाएगा, ज कौंपर्मा कहते हैं, उसके उपर तो तकरीमन चाइना का बहुत बड़ा इंफलेंस है, नेपाल के उपर इसमें एक परसेंट भी शाक नहीं है, कि चाइना जो है, वो इस वक्त उनकी पूरी पॉलिटिक्स को कंट्रोल कर रहा है, अब एकानमी की बात है, क्योंकि वो उस किया जा रहा है कि जो उसका बॉर्डर है, वो नेपाल चाइना के साथ लगता है, इसलिए चाइना से हमारी दोस्ती पंड़नी चाहिए, क्योंकि मार्क्सिस्ट वहाँ पर इंफलेंस है, अब स्वाल ये पैदा होता है, जो वो नक्षा बना के सामने लेके आ रहे हैं, और वहां की जो आपकी गाड़ियां चल रही हैं, डिपेंड करती हैं, मुझे, मतलब ये ये जो चाइना का एक सारे जो इंडिया के इर्दिकेद कंट्रीज हैं, इंक्लूडी श्री लंका, ये तो और बाता कि श्री लंका में एक गौवर्मेंट बदल गई, पर आपनी कही किसी तरीके से अपनी चाप जो है वो रखनी की कोशिश कर रहे हैं, जी डॉट साब, वो तो बिलकुल एक सूर्टहाल वाज़ है, लेकिन क्या आप समयते हैं, कि इंडिया अपने इन नेबरिंग कंट्रीज के साथ ऐसे तलकात अब आगे एडवांस करेगा, कि चाइना का काम हो, क्योंकि मैंने जैसे शुरू में का कि इनकी एकॉनमी और कल्चर दोनों की जो इंडिपेंडनसी है वो भारत पे है, तो क्या इंडिया इसमें कोई ऐसा करदार अदा कर सकता है? कर सकता है, लेकिन इंडिया ने किया ही नहीं। है हमारी, इन पॉलिसी के उपर आप काम करिए, अपनी पॉलिसी मत हमारे उपर थूपिए, ये एक बहुत बड़ी प्रॉबलम है अंदोस्तान में कि जितनी भी गॉर्मेंट है तक आहीं है, उन्हों ने अपने नेबर्स के साथ, जो के बहुत अच्छे रिलेशन डॉल्प किया, वो ही मजबूरी थी वो कोँ ये ने क्या, रहे असान किया, वा मजबूरी थी क्योंकि रिए करोड़ आओमी लूरा एंटौस्तान में आकर पैट गया था, वो मजबूरी थी, लेकिन अट बेसम टाहिं हिंदोस्तान के कहीं न कहीं पॉलिटिशन को और जो बिरोक्रिसिया उनको ये अपना माइंड सेट अप जाज करना पड़ेगा कि वी शूड हैव बैटर रिलेशन्स विधी नेभर्स नहीं तो हैं जी जो इंडिया है वो बिलकुल अकेला पढ़ जाएगा और I think that that will be the most dangerous place for it. ठीक एडर्साब ये तो खेर वो बात चीत है जिसमें बहुत सारे controversial aspects पे बात हम एक पूरे show में कर सकते हैं तो अगर आज की गुफ्टगू को हम sum up करना चाहें तो आप इसके लिए क्या conclusive remarks रखते हैं? मैं सिर्व ये ही कहना चाहता हूं लेकिन economic लिए अगर हम बात करें तो इनको अपनी policies को change करना पड़ेगा लेकिन अब सबसे बड़ी problem क्या आगी अता है तो let's be practical ये covid-19 ने सारी economies का बठा बठा दिया अब अगले 4-5 साल इनके पास time ही नहीं होगा कि ये चाइना के बारे म अपने लोगों के बारे में और किस तरीके से Europe दुबारा उठे किस तरीके से American economy उठे किस तरीके से Canadian economy उठे मुझे तो लगता है कि अगरे 4-5 साल अब चाहिना के पास बड़ा free hand है और चाहिना will be able to do economically, I am not talking militarily, militarily to they have decided that we will not allow China, लेकिन yes, definitely economically I think China has a upper hand for the next three to four years, उसके बाद क्या होगा, ये देखा जागा, मेरा, मैं तो, मैं तो यही समझता हूँ. Thank you very much, Dr. साब. आप भी अपने कमेंट्स देदी जी ने आप जी जी, मैं इस पर यही कहूँगा, कि बात यह है, कि यह सिलसला तो अब COVID-19 के इस जमाने में भी हम देखेंगे, किस तरह दुनिया की direction बदलती है या वो ही रहती है, और उसके बाद किस तरह की सूर्टेहाल है, वो भी देखेंगे, मैं आप से एगरी करता हूँ इस बात पर, कि COVID-19 ने अब पूरी दुनिया के country's को इस तरह के भंबल भूसे में डाल दिया है, कि अब जिसे कहते हैं, अपनी अपनी पढ़ गई है, अपनी अपनी पढ़ने के साथ साथ, जाहर एक गलोबल शेरिंग वि pensionism का और ये जो selfish रविया है, चाहिए कोई भी country हो, उसको उस पे टाबू पाना होगा, rationality लेनी होगी, मगर डॉक्र साब आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, कि इनसानियत में ऐसा possible नहीं है, जो personal मजबूरी है, जो कामने आ जाते हैं, economic मजबूरी हैं, ताहर साब ब बड़े बड़े countrys होते हैं, इनके जो एजेंडे बन जाते हैं, उन एजेंटों को बास उकात, for instance, हम चाइना की बात करें, चाइना की कम्यनिस पार्टी कई एजेंडों पर सोचती भी है कि ये अप गलत हैं, ये चेंज करना जाएं, ये मगर अब उनको चेंज करना बड़ मुश्कल हो जाता है, इसलिए कि जब एक पत्थर, बड़ा भारी पत्थर आप किसी पहाड़ी से उसको एक दफ़ा जैसे कहते हैं, लुडखना शुरू हो जाए, पहले तो उसको मूव करना ही नामंकिन होता है, वो इतना भारी होता है, कोई दो सो, चार सो लोग, कोई दस बीस करेने मिलकर उसको मूव करती है, अब उसको रोके कौन, अब उसको रोकना, यह यह इसी तरह की यह पालीसियों होती है, यह बड़े-बड़े कंट्रीज की, पेंटागॉन की हो, चाइना की हो, अब वो जब तक वो खुद से ना रोके, और उनके रोकने तक एक बहुत टाइम के उपर रायत मिले, चाइना जो है, उसको तो चलिए, देखते हैं, कैसे सारी दुनिया ठीट करती है, लेकिन समर्दी इस वोकर सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है, वो है, एकनॉमिक एड कोविड नाइटीन से कैसे बचना है, और इसका जो सेकंड अटेक होना है, जानी उससे कैसे बचना है, बिल्ला शुपर डॉक्ट साब, ये इंपॉर्टन बाते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपने वक्त दिया, बाची सुने, बाची का आप सुन रहे थे, डॉक्टर रनवीर शार्दा की ब्रेन बस में, और हम इस तरह की बाते, इस तरह के क्रिया.